नमस्कार दोस्तों, ज्ञान गंगा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम आपको कावड़ यात्रा के पीछे क्या है पौराणिक मान्यता, तो आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सावन का महीना दोस्तों शुरू हो गया है। सावन के साथ ही कावड़ यात्रा भी शुरू हो जाती है। सावन के महीने में जगह-जगह केसरिया रंग के कपड़े पहने कंधे पर कावड़ लेकर चलते हुए शिव भक्त देखे जा सकते हैं। कावड़िया भगवान शिव की आराधना करते हुए गंगा से जल लाते हैं और किसी विशेष शिव मंदिर के शिवलिंग का जलाभिषेक करते हैं। ऐसा नज़ारा सबसे ज्यादा उत्तर भारत में देखने को मिलता है। पिछले कुछ दशकों से उत्तर भारत में कावड़ यात्रा के लिए लोग ज्यादा जागरूक दिख रहे हैं। समाज के हर तबके के लोग, भारत के हर प्रांत के लोग कावड़ यात्रा में शामिल होते हैं। कई जगह तो लोग ग्रुप में इकट्ठे होकर डीजे लेकर जाते हैं और रास्ते भर भोलेनाथ के भजन पर थिरकते हैं। लेकिन क्या आप कावड़ यात्रा का इतिहास जानते हैं? इस यात्रा के बारे में अन्य जरूरी बातें हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। तो चलिए जानते हैं कावड़ यात्रा के पीछे क्या है पौराणिक मान्यता। कावड़ यात्रा के पीछे कई पौराणिक कहानियां बताई गई है, लेकिन पुराणों के मुताबिक सबसे ज्यादा प्रचलित कहानी श्रावण के महीने में समुद्र मंथन से संबंधित है। समुद्र मंथन के दौरान महासागर से निकले विष को पी लेने के कारण भगवान शिव का कंठ नीला हो गया था। तब से उनका नाम नीलकंठ पड़ गया, लेकिन विष के नकारात्मक असर ने नीलकंठ को घेर लिया था। विष के असर को कम करने के लिए देवी पार्वती समेत सभी देवी देवताओं ने उन पर पवित्र नदियों का शीतल जल चढ़ाया। तब जाकर शंकर भगवान विष के नकारात्मक प्रभावों से मुक्त हुए। यहीं से कावड़ यात्रा की परंपरा की भी शुरुआत हो गई थी। कुछ विद्वानों का मानना है कि श्रवण कुमार सबसे पहले कावड़िया थे। उन्होंने ही सबसे पहले त्रेता युग में कावड़ यात्रा आरंभ की थी। जब श्रवण कुमार अपने माता-पिता को तीर्थ यात्रा करा रहे थे, तब उनके अंधे माता-पिता ने हरिद्वार में गंगा स्नान करने की इच्छा जताई। माता-पिता की इस इच्छा को पूरी करने के बाद कुमार लौटते समय अपने साथ गंगाजल ले गए। यहीं से कावड़ यात्रा की शुरुआत मानी जाती है। कावड़ यात्रा के बारे में कुछ और भी तथ्य है जो हम आपको इस वीडियो में बता रहे हैं। कावड़ ले जाना बहुत हिम्मत का काम होता है। गंगा जल भरने से लेकर उसे शिवलिंग पर अभिषेक करने तक का पूरा सफर भक्त पैदल तय करता है, वो भी नंगे पाँव। चलते चलते कई बार पैरों में छाले भी पड़ जाते हैं, लेकिन शिव भक्त हार नहीं मानते हैं। यात्रा के दौरान किसी भी तरह के नशे या मांसाहार की मनाही होती है। इसके अलावा किसी को अपशब्द भी नहीं बोला जाता। स्नान किए बगैर कोई भी भक्त कावड़ को छूता नहीं है। आमतौर पर यात्रा के दौरान कंघा, तेल, साबुन आदि का इस्तेमाल भी नहीं किया जाता है। सफर के दौरान चमड़े की किसी चीज का स्पर्श, गाड़ियों का इस्तेमाल, चारपाई पर बैठना, ये सब कावड़ियों के लिए वर्जित होता है। कावड़ को किसी पेड़ के नीचे भी नहीं रखते। शिव भक्त अपने पूरे सफर के दौरान बोल बम या जय शिव शंकर का उच्चारण करते हुए आगे बढ़ते रहते हैं। कावड़ को कंधे से अपने सिर के ऊपर से पार कराना भी गलत माना जाता है। तो यह थी कावड़ यात्रा से जुड़े कुछ तथ्य और पौराणिक मान्यता। तो उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और ज्ञान गंगा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तो हमारे इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।